दोस्तो आज हम बात करेंगे चंदूलाल चंद्राकर मिमोरियल मेडिकल कॉलेज जो की दूरगय में जिती था है। यहाँ कॉलेज बहुत ही जादा पुराना कॉलेज है और यहाँ कॉलेज बंध हो चुका था। उस टाइम में प्रावेट कॉलेज था जो की बंध हो चुका था अभी के टाइम में गोवर्मेंट कॉलेज हो चुका है और यहां फिर से मेडीकल की पढ़ाई स्टार्ट होगी नमस्कार दोस्तो मैं हूं तरस्था हूँ आपका मेरे चैनल में स्वागत है हमारे चैनल के माध्यम से 36 जड़ की कॉलेज है उनिरसिटी है उसके बारे में पूरी जान करे दिया जाता है जो भी इंट्रेंस एक्जाम वगेरा है उसकी इंफॉर्मेशन आप तक पहुँचाया जाता है या फिर आप इंस्टाग्राम में आ सकते हो डिस्क्रिप्शन में लिंक है आज हम बात करेंगे चंदूलाल चंद्राकर मेमोरियल मेडिकल गवर्मेंट कॉलेज की बारे में कंप्लेट बात करेंगे तो इसकी जो लोकेशन है वो कुरुद रोड कचांदूर दूर्ग में पढ़ता है और इस कॉलेज में आपको 750 बेट की एक बहुत ही बड़ा हॉस्पिटल मिलेगा जिस हॉस्पिटल में बहुत ही अच्छा इलाज होता है आसपास के लोग वहाँ जाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं स्मार्ट कार में यहां बहुत कम फिस में इलाज होता है तो यहां सभी जाना पसंद करते हैं आपकी इंटर्ण्सिप के लिए बहुत ही अच्छा है चुकि कॉलेज बहुत ही पुराना है तो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेरियन्स वाला है 36 गड़ के पहला प्रावेट MBBS कॉलेज यह था और बंध हो चुका था 2013 से कॉलेज है और अभी इसमें फिर से एडमिसन स्टार्ट होगा इस साल पहले भी 150 सीट था अभी भी 150 सीट है तो आप यहां एपलाई कर सकते हो अभी CGDME की कॉंसलिंग स्टार्ट नहीं हुगा जैसे ही कॉंसलिंग स्टार्ट होगा आप यहां एपलाई कर सकते हो यहां MBBS के साथ साथ यहां बहुत सारे पैरामेडिकल कोर्स में पढ़ाई होता है paramedical course में कौन-कौन से courses में पढ़ाय होता है इसके बारे में मेरे पास पूरे details नहीं है इसलिए मैं इसके बारे में नहीं बता रहा हूँ जैसे ही मेरे पास कोई भी update आता है मैं आपको वीडियो बनाके बताऊंगा और यह college दूर्गे में इस्तित है दूर्ग सिटी के बहुत ही पास है मतलब दूर्ग सिटी में ही है बोल सकते हो तो लोकेशन के मामले में बहुत ही अच्छी जगर है इसलिए रायपूर राजनान गाओं के बाद तीसरा जो सबसे ज़्यादा डिमांडेट जो गोर्मेंट मेडिकल कॉलेज में वो इसी करेंगे तो कॉलेज बहुत ही अच्छा है लोकेशन के मामले में अच्छा है एजुकेशन के मामले में बहुत ही अच्छा है और यहां का जो हॉस्पीटर है वो भी बहुत ही अच्छा है जो की इंटरनसिव और प्रैक्टेस के लिए बहुत ही अच्छा है तो आप यहां ए दूसरे वीडियो में किसी निव इन्फॉर्मेशन के साथ तब तक ले जैहिन।